नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं यूट्यूब चैनल everything hindi पर आपका। दोस्तों आज हम आपसे बात करने वाले हैं proof of Work और proof of stake के बारे में। ये क्या चीज़ है, proof of Work क्या है, proof of stake क्या है, और कुछ है भी तो हमसे क्या लेना देना। ये आप अगर सोच रहे हैं तो ऐसा मत सोचिए, क्योंकि अब जो हम लोग आगे जो नई स्टडी करने वाले हैं, नए टोकन्स के बारे में जानने वाले हैं, उनमें हम ज़्यादा टेक्निकल में ना जाके सीधे एक वर्ड, वर्ड बोल देंगे, proof of stake इसका अच्छा है, proof of stake इसका ख़राब है, proof of Work इसमें अच्छा है, proof of stake इसमें ख़राब है, तब आपके सर से बाउंस होगा। तो और वो कंडीशन ना आए, इसके लिए आज ये वीडियो देखिए। तो दोस्तों मैं हूं अजय और आज हम आपसे बात करने वाले हैं proof of Work और proof of stake के बारे में। थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा, बहुत काम की चीज़ है और आपको क्रिप्टो के फ्यूचर में बहुत जगह इसके बारे में सुनने को मिलेगा। तो सबसे पहले जानते हैं proof of Work क्या चीज़ होती है। Proof of Work में जब एक ट्रांजैक्शन आप कंप्लीट करते हैं, आप यहाँ से, जैसे मैं हूँ, मुझे आपके पास कोई क्रिप्टो करेंसी भेजनी है, तो जब हम यहाँ से भेजेंगे उस ट्रांजैक्शन को वैलिडेट किया जाता है माइनर्स के ज़रिए। माइनर्स उस ट्रांजैक्शन को चेक करते हैं कि क्या ये जो भेजा गया है वो सही है, किसी ने स्पैम तो नहीं कर दिया बीच में, किसी में कोई गलती तो नहीं हो गई, ये सारी चीज़ें चेक करते हैं माइनर्स। माइनर्स कौन? जो लोग क्रिप्टो करेंसी की माइनिंग करते हैं, बिटकॉइन की माइनिंग होती है, इथीरियम की माइनिंग होती है, तो वो लोग इस ट्रांजैक्शन को पूरा पूरा चेक करते हैं कि हाँ ये ट्रांजैक्शन सही है कि नहीं। अब एक समय में एक ट्रांजैक्शन को कई सारे माइनर्स लोग चेक कर रहे होते हैं और सबसे पहले जो उस ट्रांजैक्शन को वैलिडेट करता है कि ओके बोलता है कि हाँ ये ट्रांजैक्शन सही है, उसको मिलता है रिवॉर्ड। तो ये काम है proof of Work का, इस तरीके से ही काम करता है। लेकिन proof of Work अभी आज की तारीख में आउटडेट हो रहा है, इसके साथ बहुत सारी ऐसी समस्याएं जुड़ रही हैं, क्योंकि समस्या सबसे पहली ये है कि इसमें इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा खर्चा होती है। आप देखिए ट्रांजैक्शन हम एक ने किया है, हम सिर्फ फीस देंगे पाँच डॉलर, लेकिन उस एक ट्रांजैक्शन के लिए अच्छे खासे माइनर्स ने उस ट्रांजैक्शन को सॉल्व करने की कोशिश की, जिसमें उनका बिजली इलेक्ट्रिसिटी खर्चा हुई, उन्होंने जो महंगे महंगे सिस्टम बनाए हैं, ग्राफिक कार्ड लगाया, पूरा सिस्टम डेवलप किया है, जो माइनिंग के मशीनें हैं वो सब सेट की हैं, तो उनका भी समय ख़राब हुआ। तो इस कारण से ये काफ़ी कॉस्टली बैठ रहा है आज की तारीख में, और इसीलिए आपके जो ट्रांजैक्शन होते हैं, ट्रांजैक्शन जो चार्जेस होते हैं वो ज़्यादा आपको पे करने पड़ते हैं। तो इसका रास्ता क्या है, इसका सोल्यूशन क्या है? इसका सोल्यूशन है proof of stake. जिस तरीके से proof of Work काम करता है, ठीक इसका अलग अपोजिट तरीके से proof of stake काम करता है। आज की तारीख में जितने भी नए कॉइन लॉन्च होते हैं उनके अंदर जो सिस्टम होता है वो proof of stake होता है। इथेरियम proof of Work पे डेवलप हुआ था, लेकिन अब वो proof of stake पर स्विच होने जा रहा है। जब 2.0 आएगा तो proof of stake पर वो होगा। तो अभी जो proof of stake है वो काम कैसे करता है, कैसे इसका सिस्टम चलता है? जिस तरीके proof of Work में क्या होता है कि जो माइनर्स होते हैं उनका बोलबाला होता है।
तो माइनर्स जब उस टोकन का जो ट्रांजेक्शन है उसको जब वो वेरीफाई करते हैं तो वो ट्रांजेक्शन पूरा होता है, एक ब्लॉक बनता है, नया कॉइन माइन होता है और उनको रिवॉर्ड मिलता है। रिवॉर्ड में वो कॉइन भी मिलता है, जो ट्रांजेक्शन फीस होती है वो भी मिलता है। लेकिन यहाँ पर proof of stake में क्या होता है कि आपके पास, आप कॉइन होल्डर हैं, जिसकी भी staking चल रही है, आप उस कॉइन के होल्डर हैं और इस तरीके से कई सारे होल्डर हैं, तो वो सब उसके माइनर बन जाएंगे, उसकी माइनिंग कर सकते हैं। कैसे? सिर्फ स्टेक करके। अब जैसे ट्रस्ट वैलेट में जो staking होती है, केक, केक जो कॉइन है उसकी, केक जो टोकन है उसकी staking चल रही है, तो उसमें क्या होता है, सौ केक आपने जमा कर दी और आपको धीरे धीरे इंटरेस्ट की तरीके से मिलता जा रहा है। तो एक सिंपल भाषा में समझे तो staking का मतलब ये होता है कि आपने अपना टोकन पहले ख़रीदा, जमा कर दिया और आपको रिटर्न में इंटरेस्ट मिल रहा है। सीधी भाषा में बोले तो इंटरेस्ट है, और अगर टेक्निकल भाषा में बोले, क्रिप्टो की भाषा में बोले तो proof of stake है। स्टेक, वहाँ पर स्टेक किया तो उससे अब वो जो ट्रांजेक्शन हो रहे हैं उस कॉइन के, वो उस उसके पास जा रहे हैं जिसके पास ज़्यादा क्वांटिटी में कॉइन है। वो रैंडमली जो सिस्टम है वो उनको ज़्यादा प्रायोरिटी देता है जिनके पास ज़्यादा टोकन है, ज़्यादा उस चीज़ को ज़्यादा staking किया, उनके पास ट्रांजेक्शन सॉल्व होने के लिए जाएगा, और जिसके पास सॉल्व होने के लिए जाता है उसको उसकी फ़ीस मिलती है। तो यहाँ पर आपके हाथ में कुछ नहीं, आपको सिर्फ अपना टोकन स्टेक करना है, अपना कॉइन स्टेक करना है। Binance पर भी यही सिस्टम है, जब कोई नया कॉइन, नया टोकन लिस्ट होने के लिए आता है तो वहाँ पर Binance कहता है कि हमारा जो बीएनबी टोकन है उसको जाके आप जमा करिए, स्टेक कीजिए, और हम आपको जो नया टोकन लिस्ट होने वाला है उसका इंटरेस्ट के रूप में देते रहेंगे, कुछ भी परसेंट जो भी वो डिसाइड करता है उस हिसाब से आपको देता रहता है। तो Binance भी इस तरीके से staking करवाता है। तो Binance में ईजिली आप staking कर सकते हैं। staking का फ़ायदा यही होता है कि जो भी उस समय ट्रांजेक्शन होते हैं उस कॉइन के, वो आपके सिस्टम से वेरीफाई होते हैं और उससे आपको जो फ़ीस है, जो उस ट्रांजेक्शन में जो खर्चा हुई फ़ीस है, वो आपको मिलती है। तो ये हुआ proof of Work और proof of stake में अंतर, और proof of stake इस तरीके से काम करता है। तो दोस्तों ये proof of stake, proof of work है, इसमें आपको कुछ लेना देना नहीं है। आप बस इतना समझिए कि जो भी नए कॉइन अब लॉन्च होने के लिए आते हैं वो proof of stake पर जाते हैं। Proof of Work पे इस समय बिटकॉइन चल रहा है और proof of बिटकॉइन के बारे में अभी कुछ कह नहीं सकते कब तक चलेगा। हो सकता है बिटकॉइन भी proof of stake पर आ जाए, और इथेरियम अभी चल रहा है, लेकिन जब इसका 2.0 आ जाएगा तो बिटकॉइन भी proof of stake पर आ जाएगा। बीएनबी चल रहा है staking पर, बहुत सारे और नए नए जो टोकन है, एडीए चल रहा है staking पर। तो वेबसाइट पर जब आप जाते हैं किसी भी कॉइन के, उसमें पूरा पूरा लिख कर आता है नीचे कि हम proof of stake पर काम कर रहे हैं, proof of Work पे काम कर रहे हैं। तो दोनों का मतलब ही होता है, दोनों का मतलब होता है माइनिंग करना, बस एक तरीका अलग है। Proof of Work का मतलब जो माइनर्स होते हैं, जो नई बड़ी बड़ी माइनिंग मशीन लगाकर उसे माइनिंग करते हैं, और proof of stake में आपको वो टोकन खरीद के सिर्फ स्टेक कर देना है।
तो अब यहाँ पर आपके मन में ये आ रहा होगा कि मैं इससे कैसा फ़ायदा उठाऊं, कैसे मैं इसमें इन्वॉल्व हूँ। तो आपके लिए इन्वॉल्व होने के लिए सबसे ईजी तरीका ये है कि आप Binance पर जाइए, Binance पर अपना अकाउंट बनाइए, अगर है तो अच्छी बात है, और वहाँ पर जो भी देखिए staking में लॉन्च पैड पर जाइए, जो भी देखिए करंट में staking चल रही है वहाँ पर BNB या BUSDT जाके स्टेक कर दीजिए। सिंपल इतना करना है, बाकी कहीं कोई दिमाग नहीं लगाना। सिर्फ हमने ये एजुकेशन के लिए आपको बताया है, क्योंकि अगर आप क्रिप्टो में ट्रेडिंग कर रहे हैं तो आपको पूरी एजुकेशन होना ज़रूरी है, ताकि आप भी तो अपने फील्ड के धुरंधर बन जाएं कि हाँ मुझे सब कुछ आता है। तो दोस्तों बस ये थी मेरी अपडेट। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।